Hello guys, welcome to my channel Gursehaj Coaching classes. I hope guys you well. Guys आज की वीडियो में हम बात करेंगे अगर आपने DEC course complete कर लिया है उसके आगे आप क्या कर सकते हो। बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे, बहुत सारे बच्चों की इंक्वायरीज आ रही थी कि मैम हमने DEC course complete कर लिया है, हमने प्लस टू कंप्लीट कर लिया, हमने ग्रेजुएशन कर लिया है, क्या हमें गवर्नमेंट जॉब के लिए आगे कोई कोर्स करना चाहिए। इस वीडियो में जितने आपके डाउट्स हैं या फिर आगे आप क्या कर सकते हो उसके बारे में फुल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना। इसके साथ ही गाइस एक गुड न्यूज़ ये है कि व्हाट्सअप ने एक न्यू फीचर लॉन्च किया है व्हाट्सअप चैनल का। मैंने चैनल क्रिएट कर लिया है, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगी और उस व्हाट्सअप चैनल को ज्वाइन करना ताकि जो लेटेस्ट अपडेट्स आपको मिल पाए और कोई मीनिंग कोई भी आपको ग्रुप वगैरह ज्वाइन करने की नीड नहीं रहेगी। अगर आप मेरे साथ व्हाट्सएप पे जुड़ जाओगे तो आपको time to time latest updates मिलती रहेगी। देखिए गाइज वीडियो में ये बताना चाहती हूँ, जैसे जिन बच्चों ने जून में एग्ज़ाम दिए थे उनका रिजल्ट भी आ चुका है, बहुत सारे बच्चे पास आउट भी हो चुके हैं और उनका डीएमसी भी उनको घर पे रिसीव हो चुका है। जिन बच्चों का डीएमसी अभी पेंडिंग है वो अपने स्टडी सेंटर या फिर रीजनिंग सेंटर मेल डाल सकते हो कि आपका जो रिजल्ट है वो कंप्लीट है और डीएमसी नहीं आया तो उसके अकॉर्डिंग आप उनको मेल डाल के ये पता कर सकते हो कि आपका डीएमसी कब आएगा। आपने अगर DEC course complete कर लिया है फुल तो आप फर्स्टली क्या है एनटीटी की प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर सकते हो। जो एनटीटी का गवर्नमेंट एग्ज़ाम होएगा उसका एक गवर्नमेंट एग्ज़ाम आता है जिसमें टोटल हमारे टेन पार्ट्स आते हैं, जिसमें आपकी जैसे रीजनिंग हो गया, मैथ्स हो गया, लैंग्वेज टेस्ट हो गया। जैसे पंजाब से अगर आप बिलोंग करते हो तो English, Hindi और पंजाबी तीनों लैंग्वेज उसमें आएंगी। इसके अलावा हमारा सीडीपी पार्ट आएगा जिसमें मान के चलो टीचिंग मेथड कौन से होते हैं, चाइल्ड के डेवलपमेंट चाइल्ड का कैसे होता है, या फिर उसके बाद पैथोलॉजी क्या है, तो वो सभी मीनिंग आएगा आपको एग्जाम में, तो उसकी प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर सकते हो। क्योंकि अगर आप इस टाइम फ्री हो तो आप बहुत अच्छे वे में स्टार्ट कर सकते हो। उसका फुल पैकेज मान के चलो बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि मैम हम हमें कौन सी बुक मीनिंग आप रेफर करते हो या कौन सी बुक हम ले सकते हैं जिससे हम प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर सकते हैं। तो गाइस जैसे आपको पता है कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम होता है वो स्पेसिफिकल कोई एक बुक में से आप प्रिपरेशन करके नहीं रेडी कर सकते। इसके लिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप ऑफ जो बुक्स होती है उसका मटीरियल मीनिंग कलेक्ट करके फिर आपकी प्रिपरेशन होती है। जैसे ही मीनिंग पंजाब में पहले तिरासी सौ तिरानवे पोस्ट आई थी और उसके रिगार्डिंग बहुत सारी बुक्स क्या है पब्लिश हुई थी, तो उन बुक्स के अकॉर्डिंग और इसके साथ ही जैसे एनटीटी पहले थर्टीन से पहले कोर्स करवाया जाता था तो उस टाइम से जो ऑथर्स की बुक्स पब्लिश हुई थी उन सभी बुक्स को कंबाइन करके हमने एक सिलेबस बनाया है और उसका जो फुल कंटेंट है, थ्योरी नोट्स, मॉक टेस्ट, सब कुछ हम आपको प्रोवाइड करेंगे विद इन वन थाउजेंड में। वन थाउजेंड में आपको सभी पार्ट्स जो एग्जाम में आना है, एनटीटी के एग्जाम में आना है, उसका सभी थ्योरी नोट्स मिलेंगे, पंजाबी लैंग्वेज में मिलेंगे। अभी बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि मैम Hindi लैंग्वेज में, नो, Hindi लैंग्वेज में नहीं प्रोवाइड नहीं करती, आपको पंजाबी लैंग्वेज में मिलेंगे। जैसे रीजनिंग हो गया, मैथ्स हो गया, इसके साथ लैंग्वेज होगी, जैसे पंजाबी पंजाबी लैंग्वेज में होगी, Hindi और English होगी। इसके बाद जो मेन आपका पार्ट रहेगा, टीचिंग का पार्ट रहेगा, वो सभी नोट्स आपको पंजाबी लैंग्वेज में मिलेंगे। उसके साथ मैं आपको मॉक टेस्ट प्रोवाइड करूंगी।
एक मॉक टेस्ट ये होगा जो प्रिंटिंग फॉर्म में होंगे, उसमें टोटल टेन से ट्वेल्व मॉक टेस्ट रहते हैं जिसकी आंसर की आपको नाल मिलेगी। पहले आप अपनी थ्योरी से प्रिपरेशन कर सकते हो, प्रिपरेशन करने के बाद फिर आप अपने मॉक टेस्ट को सॉल्व करके अपने एवरेज निकाल सकते हो कि हंड्रेड जो आपके एमसीक्यूज आएंगे उसमें से आप कितने मार्क्स क्या ऑब्टेन कर सकते हो। फर्स्टली आपका प्रिपरेशन रहेगा, उसके बाद आपके मॉक टेस्ट रहेंगे। इसके साथ ही हैंड रिटन फिफ्टीन से लेकर ट्वेंटी फाइव मॉक टेस्ट रेडी है जिसके साथ में आंसर की है, और उसमें से जो मीनिंग मेन पार्ट रहेगा, जो चेंजेस होगा वो पार्ट रहेगा आपका करंट अफेयर का पार्ट, क्योंकि वैसे तो नॉर्मली हमने डाले हुए करंट अफेयर बट वो थोड़े से ओल्ड है। और इसमें क्या होगा, जैसे मीनिंग जब भी वैकेंसीज आएगी तो थ्री मंथ्स ओल्ड वाले करंट अफेयर्स आपको रीड करने होंगे, तो उसके लिए लेटेस्ट आप कोई भी वीडियोस देख सकते हो। यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस हैं, वो वीडियोस आप डेली की देख सकते हो और वहाँ से करंट अफेयर क्या है उठा सकते हो। तो ये जो पैकेज है मैं आपको प्रोवाइड कर सकती हूँ, उसके लिए आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो। इसके साथ ही अगर आप हरियाणा साइड से बिलोंग करते हो और आप केबीएस में अप्लाई करना चाहते हो या फिर डीएसएसबी में अप्लाई करना चाहते हो तो आपको टू ईयर का कोर्स करना होगा। वहाँ पे dece वन ईयर कोर्स नहीं चलेगा, ये मैं पहले से बोल देती हूँ, क्योंकि बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि मैम dece course complete कर लिया, मैं केबीएस में अप्लाई कर सकता हूँ। नो, आप केबीएस में अप्लाई नहीं कर सकते। वहाँ पे जो रेगुलर कोर्स होता है टू ईयर्स का, अगर आप टीचिंग का वो कोर्स कंप्लीट करते हो फिर ही आप केबीएस वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आप उस पर अप्लाई करना चाहते हो, dece आपका एज अ बोनस रहेगा, आपका जो सर्टिफिकेट आपके पास रहेगा बोनस के लिए रहेगा। उसके साथ आपका जब भी अभी जो उसका इंट्रेंस टेस्ट आएगा तो आप उसको फिल करके उसके बाद आपकी मेरिट बनेगी, फिर आपको क्या है एडमिशन मिलेगी कॉलेज के थ्रू, तो वो एडमिशन ले सकते हो और उसके बाद अपना जो कोर्स है कंप्लीट कर सकते हो। कोर्स कंप्लीट करने के बाद फिर आप क्या है केबीएस में अप्लाई कर सकते हो। तो ये जो मेन प्रोसेस है कि वो स्टूडेंट्स जिन बच्चों ने यही मेन जिनका टीचिंग लाइन में जाना है और उन बच्चों ने प्लस टू या फिर ग्रेजुएशन के बाद dece course complete कर लिया है, फुल हो चुका है, टीचिंग लाइन ही एम है, तो पहले तो आप अपनी प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर सकते हो। प्रिपरेशन तो आपका मीनिंग ये है कि जितने टाइम आप ज़्यादा करोगे उतनी ज़्यादा स्किल्स आपको आएंगे और उतना अच्छे परसेंटेज के साथ आप अपना जो पेपर है वो क्वालिफाई करोगे। इसके साथ साथ अगर हरियाणा वाले कैंडिडेट्स देख रहे हैं तो उसके लिए यही बता दिया कि अगर आप केबीएस में अप्लाई करना चाहते हो तो आपको क्या करना है, कोर्स करना पड़ेगा। और मीनिंग एक बात ये है कि बहुत सारे इंस्टीट्यूट एनसीटी के अंडर टू इयर्स का Ntt course डिप्लोमा प्रोवाइड कर रहे हैं, तो बहुत सारे बच्चों ने ले भी लिया है और बाद में मीनिंग सर्टिफिकेट मेरे पास शेयर करते हैं कि मैम ये चलेगा या नहीं चलेगा। देखिए गाइस, मैंने पहले भी वीडियो में बता रखा है, जो एनसीटी है जिसके अंडर मान के चलो टू इयर्स डिप्लोमा इंस्टीट्यूट वाले दे रहे हैं, वो एज अ प्रमोशन के लिए चलता है, उसकी ऑनलाइन वेरिफिकेशन होती है बट वो प्रमोशन के लिए होता है, वो गवर्नमेंट जॉब में नहीं चलेगा। आपकी पोस्ट फिल हो जाएगी अगर आप एग्जाम क्रैक कर लेते हो, जब आपके डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन होती है तब आप निकाल ले जाते हो, क्योंकि पिछले टाइम भी बहुत सारे बच्चों को क्या है रिजेक्ट कर दिया था क्योंकि उनके जो सर्टिफिकेट्स है वो ओरिजिनल नहीं थे।
तो ऐसी गलती मत करना, कहीं से भी एनसीटी वाला नहीं मत लेना। बट हाँ, अगर आप गवर्नमेंट जॉब नहीं अप्लाई करना चाहते, प्राइवेट जॉब में के लिए यूज़ करना चाहते हो तो आप ले सकते हो, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अगर इसमें रिगार्डिंग कोई डाउट रहता है एनसीटी के रिगार्डिंग या फिर टू इयर्स एनटीटी डिप्लोमे के रिगार्डिंग, मुझे कमेंट कर सकते हो, आपके कमेंट्स में मैं वीडियो लेके आऊँगी। तो मेन वीडियो का यही था एम कि आप अपनी जो गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर सकते हो और केबीएस के लिए आप अपना जो कोर्स है उसको ज्वाइन कर सकते हो। तो ओके गाइस, बाय बाय।